हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बच्चों के ऑल टाइम फेवरेट sandwiches. ये बहुत ही जल्दी बनते हैं और बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए दूध से बनी हुई फ्रेश मलाई। तो मैंने यहाँ पे आधा कटोरी ले ली है फ्रेश मलाई और मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट लिया है, जिसके साथ मैंने हरी धनिया और हरी मिर्च भी बारीक बारीक काट ली है। तो इन सभी चीज़ों को मलाई में डाल दें और अच्छे से मिक्स करें। अब मैं इसमें डाल दूँगी नमक। नमक मैंने स्वाद अनुसार ले लिया है। तो ये बच्चों के बहुत ही फेवरेट sandwiches हैं और ये रेसिपी सीखी थी मैंने अपनी सिस्टर इन लॉ से, तब से मैं आज तक ये sandwiches बना रही हूँ। तो एक बार आप भी ये सैंडविच बना के ज़रूर ट्राई करें। तो मैंने इसमें मिला दी है ब्लैक पेपर पाउडर। तो जो मलाई है और ब्लैक पेपर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। बच्चों के साथ साथ ये sandwiches बड़ों को भी बहुत ही पसंद आते हैं। मैंने यहाँ पे ले लिए क्रस्टलेस ब्रेड। तो इस पे मैं इस पेस्ट को बहुत अच्छे से चारों तरफ फैला दूँगी। तो ये मैंने चारों तरफ बहुत अच्छे से इस पेस्ट को फैला दिया है। इधर हमारा तवा भी गर्म हो गया है, जिस पे मैंने अच्छे से बटर को लगा दिया है। आप चाहें तो आप कोई भी ऑयल लगा सकते हैं। अब मैं इस ब्रेड को इस तवे पे डालकर अच्छे से सेकूँगी। तो ऐसे ही ब्रेड को दूसरी साइड नहीं पलटना है, इसको मैं दूसरी ब्रेड से कवर कर दूँगी। और अब हमें दोनों साइड गोल्डन ब्राउन होने तक इसको सेक लेना है। तो अंदर से जो इसका सॉफ्ट टेक्सचर है और बाहर क्रिस्पी, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो एक बार ये सैंडविच ज़रूर बनाएं और मैं आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो पसंद आया तो मेरे चैनल को subscribe करें, लाइक करें और शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।